नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Examination 27 में। एक नए टॉपिक के साथ क्लास की शुरुआत करेंगे। टॉपिक है प्रॉब्लम्स ऑफ ट्रेन्स या रेल पर आधारित प्रश्न। एग्जाम में दोस्तों Time and distance और रेल से एक क्वेश्चन जरूर बन के आता है। इससे पहले हमने Time and distance को कवर अप किया था, बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। चाल बराबर दूरी बटे समय, सेम फार्मूले का यूज़ सभी क्वेश्चंस के लिए होगा। बिल्कुल शानदार तरीके से क्वेश्चंस को हल करेंगे, तो वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बने रहे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी दबा दें, इससे हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन पर चलते हैं। Train संबंधित क्वेश्चन को हल करने के लिए पांच बातों को जानना जरूरी है। फर्स्ट पॉइंट क्या है, Train की लंबाई ही उसकी दूरी होगी। देखिए दोस्तों, ये कोई Train है, ये एक व्यक्ति को पार कर रही है। ये देखिए यहाँ पे समझ ले व्यक्ति है एक, इस व्यक्ति को पार करने में उसे कितना समय लगेगा, जो दूरी निकलेगी दोस्तों Train की लंबाई, Train की लंबाई ही उसकी दूरी होगी, Train की लंबाई ही उसकी दूरी होगी। और सेकंड क्वेश्चन में अगर Train और प्लेटफॉर्म दोनों की बात हो रही हो तो दोनों की दूरियों को जोड़ा जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन में अगर ये Train है और ये प्लेटफॉर्म है तो दोनों की बात हो रही है तो दूरी क्या निकलेगी, D one plus D two, यानी कि दोनों की दूरियों को जोड़ा जाएगा। रेल की जोड़ी, रे, सॉरी रेल की दूरी और प्लेटफॉर्म की दूरी दोनों को जोड़ा जाएगा। तीसरी बात, दो Train एक दूसरे के विपरीत दिशा में चल रही हैं तो भी दोनों की दूरियों को जोड़ा जाएगा। तो देखिए एक Train इधर से आ रही है, एक Train इधर से आ रही है, तो इनकी दूरी क्या होगी, यहाँ से यहाँ तक इसकी दूरी हो जाएगी और टोटल दूरी क्या होगी, इनके योग के बराबर होगी। चौथी बात, किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटे अठारह का गुणा करेंगे। इससे पहले भी बता चुका हूं दोस्तों। और पांचवी, मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अठारह बटे पाँच का गुणा किया जाएगा। वो कैसे, देखिए हमें किलोमीटर को मीटर सेकंड में बदलना है, यानी कि बड़ी किलोमीटर बड़ा होता है, मीटर सेकंड छोटा होता है, बड़ी से छोटी में जाना है। एक किलोमीटर में होते हैं एक हज़ार मीटर और एक घंटे में छत्तीस सौ सेकेंड होते हैं दोस्तों। जीरो से जीरो कट गए, दो पंचे दस, दो एकम दो, दो आठ सोलह। ये देखिए इस तरह पाँच बटे अठारह किलोमीटर प्रति किलोमीटर को मीटर सेकंड में बदलने के लिए, किलोमीटर को मीटर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटे अठारह को गुणा किया जाएगा। और इसी के उल्ट विपरीत मीटर पर सेकंड को किलोमीटर में बदलने के लिए अठारह बटे पाँच का गुणा किया जाएगा। तो बिल्कुल आसान है। तो चलिए क्वेश्चंस पर चलते हैं।
ये रहा दोस्तों आज का फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन। 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी 25 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाते हुए रेलवे लाइन के पास खड़े व्यक्ति को कितने देर में पार करेगी? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तो हल करते हैं इसे। देखिए तो देखिए दोस्तों, हमें रेलगाड़ी की लंबाई कितनी दी है? 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाते हुए रेलवे लाइन के पास खड़े व्यक्ति को कितने देर में पार करेगी, यानी कि टाइम निकालना है हमें। तो distance क्या हो गई? रेलगाड़ी की लंबाई है 100 मीटर, तो distance हो गई 100 मीटर हो गई, और स्पीड क्या हो गई? 30 किलोमीटर। ये देखिए किलोमीटर में है, ये किलोमीटर में है तो इसे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो देखिए हमें टाइम निकालना है, तो टाइम बराबर क्या होता है? Distance upon speed. तो distance कितनी है? 100 है, बटे स्पीड कितनी है? 30 है। तो देखिए ये किलो 30 जो है स्पीड किलोमीटर प्रति घंटा में, तो इसे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह को गुणा करना पड़ेगा। तो देखिए गुणित पाँच बटे अठारह, तो देखिए अठारह ऊपर चल जाएगा, ऊपर जाके सौ के साथ अठारह का गुणा हो जाएगा। तो देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, तीन छिंग अठारह, पाँच दूनी दस, क्या आ गया? बारह। तो जो टाइम है कितना आ गया? बारह। रेलगाड़ी जो है रेलवे लाइन के पास खड़े लड़के को बारह सेकंड में पार करेगी, ये होगा इसका आंसर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक सौ इकहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो सौ उनतीस मीटर लंबे पुल को कितने समय में पार करेगी? देखिए आपको बताया था मैंने पहले ही, यहाँ पे रेलगाड़ी की बात हो रही है और पुल की बात हो रही है, रेलगाड़ी और पुल की बात हो रही है, तो टोटल distance क्या होगी? टोटल रेल रेलगाड़ी की लंबाई एक सौ इकहत्तर धन पुल की लंबाई कितनी है? दो सौ उनतीस है। इनको जोड़ेंगे तो distance निकलेगी दोस्तों। तो हमें पूछा है पुल को कितने समय में पार करेगी, रेलगाड़ी जो है पुल को कितने समय में पार करेगी, ये निकालना है हमें। तो हल करते हैं, देखिए बहुत ही आसान है। तो देखिए दोस्तों हमें distance क्या दी है, रेलगाड़ी की दूरी कितनी है? एक सौ इकहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी है, और जो पुल की लंबाई है कितनी है? दो सौ उनतीस। पुल की लंबाई कितनी है? दो सौ उनतीस मीटर।
तो टोटल distance कैसे निकलेगी? distance दोनों को जोड़ेंगे जब distance निकलेगी, रेलगाड़ी की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई दोनों को जोड़ेंगे तो distance निकलेगी। देखिए ये रेलगाड़ी हो गई और ये पुल हो गया। अब रेलगाड़ी रेलगाड़ी तो यहाँ से स्टार्ट हो रही है और यहाँ पे ख़त्म होगी, पुल को पार करेगी, तो दूरी तो इतनी तय करना पड़ेगा, इसीलिए दोनों को जोड़ा जाता है, इसलिए दोनों को जोड़ा जाता है तब distance निकलती है। तो देखिए 171 प्लस 229, तो देखिए दोस्तों 171 और 229 कितना हो जाएगा, 400 हो जाएगा, ये 400 हो गया। तो distance कितनी निकल गई, 400 निकल गई। और स्पीड तो हमें दी ही है, स्पीड कितनी दी है, 45 किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए किलोमीटर प्रति घंटा इसे मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। हमसे टाइम पूछा है और टाइम बराबर होता है distance अपॉन स्पीड। तो distance कितनी निकल गई, 400 निकल गई, और स्पीड कितनी है, 45 किलोमीटर। तो देखिए किलोमीटर पर मीटर पर सेकंड में पाँच कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह का गुणा करना पड़ेगा, पाँच और अठारह ऊपर चल जाएगा तो ये इसके 400 के साथ गुणे में हो जाएगा। तो देखिए काटते हैं, नौ दूनी अठारह, नौ पाना पैंतालीस, पाँच अट्ठे चालीस और ये जीरो। तो देखिए पाँच एकम पाँच और पाँच छक्के तीस, तो ये क्या निकल गया, सोलह दूनी बत्तीस। टाइम जो है कितना निकल गया, बत्तीस। तो रेलगाड़ी पुल को पार करने में कितना समय लेगी, बत्तीस सेकंड का समय लेगी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 180 मीटर लंबी रेलगाड़ी अपने सामान्य लंबाई के प्लेटफॉर्म को पार करने में 18 सेकंड लेती है। रेलगाड़ी की चाल कितनी है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पे एक शब्द क्या बोला है, समान लंबाई के प्लेटफॉर्म, यानी कि रेलगाड़ी की जितनी लंबाई है उतनी ही लंबाई का प्लेटफॉर्म है। तो दूरी कितनी निकलेगी, 180 धन 180, क्योंकि उतनी ही लंबाई है प्लेटफॉर्म की, तो दूरी ये निकल जाएगी दोस्तों। तो हल करते हैं देखिए क्वेश्चन को। तो देखिए रेलगाड़ी की लंबाई कितनी दी है, 180 मीटर, और उतनी ही लंबी लंबाई का प्लेटफॉर्म बोल रहा है। प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है, उतने ही लंबाई का प्लेटफॉर्म, तो इसकी भी लंबाई होगी 180। तो distance निकल जाएगी दोनों को जोड़ेंगे तो। ये हो गई रेलगाड़ी और ये हो गया प्लेटफॉर्म।
तो देखिए ट्रेन यहाँ से यहाँ तक जाएगी जब तो पार होकर प्लेटफॉर्म। तो ट्रेन की लंबाई कितनी है? 180 और उतनी लंबाई का प्लेटफॉर्म बोल रहा है तो इसकी भी लंबाई 180, टोटल को जोड़ेंगे तो distance निकल के आ जाएगी। तो देखिए distance की 180 और 180 कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 360। 180 और 180 360 होगा। स्पीड हमें दी है, इस सॉरी इस टाइम हमें दिया है अठारह सेकेंड, अठारह सेकेंड। तो हमें क्या बोला है? तो रेलगाड़ी की चाल कितनी ज्ञात कीजिए। तो यानी कि स्पीड पर फाइंड करना है हमें। स्पीड बराबर क्या होता है? Distance upon time. तो देखिए distance क्या है? 360 बटे टाइम कितना ले रही है? अठारह सेकेंड, अठारह दूनी छत्तीस और ये जीरो, बीस मीटर प्रति सेकेंड। चाल क्या हो जाएगी? बीस मीटर प्रति सेकेंड। तो ऑप्शन नंबर ई आ जाएगी, इनमें से कोई नहीं। अगले क्वेश्चन पे चलिए। देखिए दोस्तों अभी क्वेश्चन थोड़े सरल है, क्वेश्चन का लेवल बढ़ता जाएगा आगे। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन को 125 मीटर लंबी रेलगाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर एक पुल को 30 सेकंड में पार कर जाती है। पुल की लंबाई कितनी है? तो क्वेश्चन को समझिए पहले। देखिए 125 मीटर लंबी रेलगाड़ी, रेलगाड़ी की जो लंबाई 125 मीटर है, स्पीड कितनी है? 60 किलोमीटर प्रति घंटा। एक पुल को 30 सेकंड में पार करती है, पुल को 30 सेकंड में पार करती है। लेकिन एक बात नोट करिए, यहाँ पे पुल, पुल बोला है और पुल की distance हमें नहीं दी है, इसे हम एक्स मान लेंगे। पुल की लंबाई कितनी है ये ज्ञात करना है। तो देखिए हल करते हैं इसे। तो देखिए हमें क्या दिया है, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है? 125 मीटर। तो distance देखिए, distance निकालने के लिए 125 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, स्पीड कितनी है उसकी? स्पीड है 60 किलोमीटर प्रति घंटा चल, और एक पुल को, एक पुल को कितने देर में पार कर रही हो? 30 सेकेंड में पार कर रही है। तो टाइम कितना है? 30 सेकेंड है। तो पुल की लंबाई, तो देखिए एक ट्रेन है, ये ट्रेन हो गई, ये पुल हो गया। हमें ट्रेन की लंबाई कितनी दी है? 125 दी है, और पुल, पुल की तो लंबाई दी ही नहीं है, तो इसे एक्स मान लेते हैं। तो देखिए ट्रेन यहाँ से यहाँ तक जो है चलती है तो टाइम कितना लग रहा है? 30 सेकेंड। 30 सेकेंड में ये पुल को पार कर लेती है। तो ट्रेन की लंबाई क्या, तो distance कितनी आ जाएगी हमारी? Distance आ जाएगी 125 धन एक्स। ये देखिए दो जोड़ेंगे इसकी लंबाई, दोनों की लंबाई मिलेगी तभी तो 30 सेकंड में पार होगी ट्रेन। तो distance क्या आ जाएगी? 125 धन एक्स। तो देखिए दोस्तों स्पीड बराबर क्या होता है? Distance upon time.
स्पीड बराबर होता है distance अपॉन टाइम, तो रख देते हैं सभी का मान। तो देखिए स्पीड कितनी दिए, साठ दिए, किलोमीटर प्रति घंटा में है दोस्तों, ये किलोमीटर प्रति घंटा में, तो इसे मीटर पर सेकंड, क्योंकि ऑप्शन मीटर में, इसलिए मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा, इसलिए क्या पाँच बटे अठारह को गुणा करेंगे बराबर distance, distance कितनी हो गई हमारी, ये होगी distance एक सौ पच्चीस। तो देखिए दोस्तों पाँच बटे अठारह का गुणा कैसे किए, किलोमीटर टू मी, मीटर सेकंड में कन्वर्ट करना है। तो देखिए एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं और एक घंटे में छत्तीस सौ सेकेंड होते हैं। तो देखिए जीरो से जीरो कट गए, दो पंचे दस और दो एकम दो, दो और दो आठ सोलह, यानी कि पाँच बटे अठारह। इस तरह पाँच बटे अठारह का गुणा करते हैं अगर किलोमीटर से मीटर सेकंड में जा रहे हैं। अगर मीटर सेकंड से मीटर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा में जाएंगे तो इसके बिल्कुल अपोजिट अठारह बटे पाँच। ये मैंने पहले ही बता चुका है, ले, लेकिन एक बार रिवाइंड कर दिया ताकि आपको याद रहे। तो देखिए आगे टाइम, यहाँ पे टाइम कितना है, हमें तीस सेकेंड दिया है, तीस सेकेंड दिया है। तो हल करते हैं इसे, देखिए कैलकुलेशन करते हैं इसकी। तो देखिए दोस्तों छः दून बारह, छः त्री अठारह, छः पंचे तीस। तो देखिए पाँच का गुणा यहाँ हो जाएगा और तीन का गुणा यहाँ हो जाएगा। तो देखिए क्या होगा, साठ गुणा पाँच, ये पाँच भी इधर गुणे में चल जाएगा तो गुणे में पाँच आ जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा एक सौ पच्चीस धन एक्स गुणा में तीन आ जाएगा। देखिए गुणे में तीन, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, इन टोटल गुणा करेंगे इसका तो क्या हो जाएगा, ये पंद्रह सौ आ जाएगा। एक सौ पच्चीस का गुणा तीन से करेंगे ये हो जाता है एक सौ पच्चीस गुणा तीन क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ पचहत्तर हो जाएगा। और ये तीन एक्स, इसका पक्षांतर होएगा तो पंद्रह सौ में से तीन सौ पचहत्तर चल जाएंगे तो घटाएंगे तो क्या बचेगा, ये बचेगा ग्यारह सौ पच्चीस, ग्यारह सौ पच्चीस बचेगा बराबर तीन एक्स। ये देखिए तीन से ग्यारह सौ पच्चीस को काटेंगे कितने बार कटेगा, ये कटता है तीन सौ पचहत्तर बार कट जाता है। एक्स बराबर क्या आ गया तीन सौ पचहत्तर, एक्स बराबर तीन सौ पचहत्तर आ गया। तो पुल की लंबाई क्या होगी तीन सौ पचहत्तर मीटर, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। तो देखिए क्वेश्चन, एक रेलगाड़ी की बिना रुके औसत चाल नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा है, बार बार रुकने के कारण इसकी औसत चाल अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है। गाड़ी कितने मिनट प्रति घंटे रुकती है? तो देखिए क्वेश्चन को समझिए।
question को समझना जरूरी है। तो देखिए, एक रेलगाड़ी की औसत चाल क्या है? 90 किलोमीटर प्रति घंटा है। जब वो कब, जब वो रुकती नहीं तो 90 किलोमीटर प्रति घंटा औसत चाल से दौड़ती है, और रुकती है, बार बार रुकने के कारण उसकी चाल कितनी है? 80 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है। तो गाड़ी कितने मिनट में प्रति, कितने मिनट प्रति घंटा रुकती है ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं, देखिए। तो देखिए दोस्तों, रेलगाड़ी की जब बिना रुके चाल कितनी है, जब वह रुकती नहीं है तो उसकी जो चाल है, स्पीड क्या है? स्पीड है 90 किलोमीटर प्रति घंटा। और जब ट्रेन रुक रुक के चलती है तब स्पीड क्या है उसकी? 80 किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए 90 और 80 के बीच गैप कितने का है? 10 का गैप है, यानी 10 किलोमीटर प्रति घंटा। ये 10 मिनट वो रुक रुक के चलने के कारण लेट हो जाती है। तो देखिए क्वेश्चन में बोल रहा है कि गाड़ी कितने मिनट प्रति घंटा रुकती है, तो टाइम पूछ रहा है। तो टाइम निकालने के लिए क्या करते हैं? टाइम बराबर होता है distance अपॉन स्पीड। तो distance तो 10 किलोमीटर आ गया दोनों के बीच का, ये देखिए 10, और स्पीड उस स्पीड को लेंगे जिसमें ट्रेन रुकती नहीं। तो देखिए इस स्पीड में ट्रेन रुकती नहीं तो 90, तो 90 जो है किलोमीटर प्रति घंटा में, और हमारे ऑप्शन मिनट प्रति घंटा में, इसे मिनट में बदलने के लिए 60 से गुणा कर देंगे, 0 से 0 कट गया। तो देखिए तीन तिया नौ और तीन दूनी छः, दस दूनी बीस, तो क्या आ गया बीस बटे तीन। तो इसे हम इस तरह लिख सकते हैं, छः सही दो बटे तीन, क्योंकि छः त्रि अठारह धन दो बीस हो गया, बीस बटे तीन। तो हम इसे लिख सकते हैं छः सही दो बटे तीन। तो हमारा क्या आंसर होगा? ऑप्शन नंबर बी, छः सही दो बटे तीन मिनट प्रति घंटा। गाड़ी कितने मिनट प्रति घंटा रुकती है? छः सही दो बटे तीन मिनट प्रति घंटा। अगले क्वेश्चन पे देखिए, एक 250 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक सिग्नल के खंभे को 15 सेकंड में पार करती है, रेलगाड़ी की चाल कितनी है? बहुत ही आसान है। देखिए 250 मीटर लंबी रेलगाड़ी सिग्नल के खंभे को 15 सेकंड में पार करती है। हमें distance है दिया है, टाइम दिया है, तो स्पीड निकालना है, निकाल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे distance हो गया 250 और टाइम हो गया 15 सेकेंड। तो देखिए स्पीड बराबर होता है distance upon time, distance upon time. तो देखिए 250 दो सौ पचास बटे पंद्रह। देखिए देखिए ऑप्शन में किलोमीटर प्रति घंटा में और पंद्रह जो है सेकेंड में, तो हमें इसे भी किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा, मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर घंटा में जाना है। तो अठारह बटे पाँच का गुणा करना पड़ेगा, अठारह बटे पाँच। तो देखिए पाँच तिया पंद्रह, पाँच आम पच्चीस और ये जीरो, पाँच धाम पचास, तीन छिंग अठारह। तो क्या आ गया, दस गुणी साठ बराबर स्पीड कितनी आ गई, साठ किलोमीटर प्रति घंटा। Option number B, option number B आएगा साठ किलोमीटर प्रति घंटा। अगले क्वेश्चन पे चलिए। एक 280 मीटर लंबी रेलगाड़ी की गति 60 किलोमीटर प्रति घंटा है। यह रेलगाड़ी 220 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी? तो रेलगाड़ी की लंबाई 280 मीटर दी है, गति हमें 60 किलोमीटर प्रति घंटा दी है और 220 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी? तो देखिए यहाँ पे रेल की लंबाई होगी 280 मीटर और प्लेटफॉर्म की हो गई 220। टोटल जोड़ेंगे जब टाइम तब हमारा distance निकलेगा। तो हल करते हैं। देखिए तो देखिए यहाँ पे डायग्राम से समझिए, एक रेलगाड़ी जिसकी लंबाई कितनी है 280 मीटर और एक प्लेटफॉर्म जिसकी लंबाई है 220 मीटर। तो देखिए distance कैसे निकलेगी, यहाँ से यहाँ तक जाएगी तभी तो पार होगा भैया प्लेटफॉर्म, तो इनको जोड़ना पड़ेगा। तो जोड़ेंगे तो distance क्या आ जाएगी, हमारी distance निकल के आ जाती है दोनों को जोड़ने से। अब देखिए हमें गति क्या दी है, स्पीड 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, किलोमीटर पर आवर में है। तो देखिए हमारे ऑप्शन तो सेकेंड में है, किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकेंड में चेंज करना पड़ेगा। तो देखिए क्या बोल रहा है, 220 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लेगी, तो यानी कि टाइम निकालना है। टाइम बराबर होता है distance अपॉन स्पीड। तो देखिए distance तो हो गई ये 280 धन 220, स्पीड है 60, ये किलोमीटर प्रति घंटा में, तो पाँच बटे अठारह से गुणा करना पड़ेगा, पाँच और बटे में अठारह आएगा तो इसका पक्षांतर क्या ऊपर चल जाएगा अठारह, तो यहाँ गुणा इसके साथ गुणा हो जाएगा अठारह का।
अब देखो भैया 280 और 220 कितने हो गए, ये हो जाता है 500 बटे गुणित में 18 है, देखिए 18 बटे 60 गुणित पाँच। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, छः दूनी बारह, छः त्री अठारह, पाँच धाम पचास, तो क्या आ गया दस दूनी बीस, दस तिया तीस। टाइम क्या निकल गया तीस सेकेंड, तीस सेकेंड होगा ऑप्शन नंबर सी। प्लेटफॉर्म को रेलगाड़ी तीस सेकेंड में पार कर लेगी। अगले क्वेश्चन पे चलिए। 108 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही 240 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक प्लेटफॉर्म को 20 सेकंड में पार कर जाती है। एक व्यक्ति इसी प्लेटफॉर्म को 5 मिनट में पार करता है, उस व्यक्ति की चाल कितनी है? तो देखिए रेलगाड़ी की 108 किलोमीटर प्रति घंटा चाल क्या है, 108 किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए किलोमीटर प्रति घंटा में और ऑप्शन मीटर सेकंड में, यानी कि इसको चेंज करना पड़ेगा, पहली बात। दूसरी देखिए 240 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, रेलगाड़ी की लंबाई तो 240 मीटर दी है, एक प्लेटफार्म प्लेटफार्म की लंबाई नहीं दी है तो इसे एक्स मान लेंगे। 20 सेकंड में पार करती है, 20 सेकंड में पार करती है तो एक व्यक्ति इस प्लेटफार्म को 5 मिनट में पार करता है। एक व्यक्ति जो है इस प्लेटफार्म को 5 मिनट में पार करता है तो उस व्यक्ति की चाल कितनी है, उस व्यक्ति की चाल कितनी ये निकालना है। दो क्वेश्चन बनाए, दो पार्ट में ये क्वेश्चन है, तो कंडीशन फर्स्ट को हल करेंगे तो हमें क्या प्लेटफॉर्म की लंबाई पता चल जाएगी, और सेकंड कंडीशन में फिर हमें उस व्यक्ति की चाल पता कर लेंगे। तो हल करते हैं, देखिए डायग्राम से समझिए। देखिए ये जो है रेलगाड़ी हो गई, इसकी चाल है 108 किलोमीटर प्रति घंटा और इसकी लंबाई कितनी है, distance 240 मीटर लंबी है। एक प्लेटफार्म, जो एक प्लेटफार्म है इसको जो है वो 20 सेकंड में पार करती है और इसकी लंबाई नहीं दी है, इसकी लंबाई नहीं दी है, एक्स मान लेते हैं। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा, तो 240 धन एक्स, तो ये distance निकल के आ जाएगी, distance निकल के आ जाएगी 240 धन एक्स। तो हल कर लेते हैं। तो देखिए टाइम बराबर होता है टाइम बराबर होता है distance अपॉन स्पीड। तो देखिए टाइम कितना है, 20 सेकेंड, 20 सेकेंड में पार कर रही है प्लेटफॉर्म को। distance कितनी आ जाएगी, 240 धन एक्स, और स्पीड क्या है, 60 किलोमीटर प्रति घंटा। अब 60 किलोमीटर को मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह का गुणा करेंगे, बटे में अठारह आ जाएगा जो ऊपर चल जाएगा तो यहाँ गुणे में आ जाएगा, अठारह हो जाएगा, ये हो जाएगा। देखिए यार यहाँ एक मिस्टेक हो गई है, यहाँ साठ नहीं आएगा, जो स्पीड है 108 किलोमीटर प्रति घंटा है, 108 आएगा यहाँ, ये आ गया, अब सही है। तो देखो अठारह से 108 कितने बार कटेगा, छः बार कट जाता है। अब देखिए छः पंचे तीस, तीस का गुणा कहाँ हो जाएगा, इस साइड जाके बीस में हो जाएगा, तीस गुणित बीस कर देंगे तो ये हो जाता है छः सौ, छः सौ हो जाएगा बराबर के इधर क्या बच जाएगा, इधर बच जाएगा 240 धन एक्स, एक्स बच जाएगा। तो देखिए इसका पक्षांतर होकर इधर माइनस हो जाएगा इससे, तो ये क्या बचेगा, 360 बच जाएगा बराबर एक्स, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, 360। ये क्या निकल गई, प्लेटफॉर्म की लंबाई, प्लेटफॉर्म की लंबाई निकल गई 360 मीटर, 360 मीटर। अब हमें सेकंड कंडीशन में क्या बोला है, सेकंड कंडीशन में बोला है, सेकंड कंडीशन में बोल रहा है देखिए उस व्यक्ति, एक व्यक्ति इस प्लेटफॉर्म को 5 मिनट में पार करता है तो इस व्यक्ति की चाल क्या है। तो देखिए प्लेटफॉर्म की लंबाई तो 360 आ गई और टाइम कितने सेकंड में पार कर रहा है, 5 मिनट में पार करता है वो प्लेटफॉर्म को, तो स्पीड नहीं पता करना है। तो स्पीड बराबर क्या होता है, स्पीड बराबर होता है distance अपॉन टाइम। तो स्पीड बराबर distance कितनी है, 360 और टाइम 5 सेकेंड ले रहा है। तो देखिए, तो देखिए ये जो है मीटर में 5 मिनट का समय ले रहा है, सॉरी 5 मिनट, मिनट में है और हमारे ऑप्शन है मीटर सेकेंड। जैसे सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, 60 से गुणा करेंगे, 60 से गुणा करेंगे तो गुणित 60 कर दीजिए, 0 से 0 कट गया, छः चिंग छत्तीस और ये 5 से पाँच एकम पाँच और बचा एक, भागने से पाँच दशमलव दो आ जाएगा। तो स्पीड क्या आ जाएगी, 1.2 मीटर प्रति सेकेंड, 1.2 मीटर प्रति सेकेंड, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलिए।
एक 240 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक प्लेटफार्म को 20 सेकंड में पार कर जाती है, रेलगाड़ी की चाल कितनी है? तो इस क्वेश्चन को समझिए। 240 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक प्लेटफार्म को, तो देखिए रेलगाड़ी की लंबाई 240 मीटर है, प्लेटफार्म जिसकी लंबाई नहीं दी है हमें, 20 सेकंड में पार कर जाती है, तो रेलगाड़ी की चाल क्या कितनी है ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं। देखिए तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन में क्या है ना, हमें स्पीड दी है, स्पीड नहीं दी, और प्लेटफार्म की लंबाई भी नहीं दी, तो ये क्वेश्चन को हल नहीं किया जा सकता। जो है रेलगाड़ी की चाल नहीं निकाली जा सकती, तो इसका ऑप्शन आएगा निर्धारित नहीं किया जा सकता। अगर हमें स्पीड दे देता तो हम हल कर सकते, या हमें प्लेटफॉर्म की लंबाई दे देता तो भी निकल जाती। यहाँ पे दोनों नहीं दिया है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आएगा, निर्धारित नहीं किया जा सकता। अगले क्वेश्चन पे चलिए। एक रेलगाड़ी एक बिजली के खंभे को पाँच सेकंड में पार कर जाती है तथा एक 600 मीटर लंबे पुल को 35 सेकंड में, रेलगाड़ी की चाल कितनी है? तो क्वेश्चन को समझिए। एक रेलगाड़ी बिजली के खंभे को जो है पाँच सेकंड में पार करती है तथा 600 मीटर लंबे पुल को 35 सेकंड में, 600 मीटर लंबे पुल को 35 सेकंड में, रेलगाड़ी की चाल कितनी है ये ज्ञात करना है। हल करते हैं। देखिए तो देखिए दोस्तों, यहाँ क्वेश्चन में रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी जो है बिजली के खंभे को पाँच सेकंड में पार करती है। टाइम कितना ले रही है वो? पाँच सेकंड ले रही है। और हमें रेलगाड़ी की लंबाई नहीं दी है तो एक्स मान लेंगे, इसे हम एक्स मान लेंगे। और दूसरा क्या बोल रहा है, एक 600 मीटर लंबे पुल को, पुल की लंबाई दी है कितनी, 600 मीटर, कितने सेकंड में पार कर रही है, 35 सेकंड में पार करती है। तो रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करना है। चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, स्पीड बराबर होता है दूरी बटे समय। तो देखिए फर्स्ट कंडीशन में देखिए दूरी कितनी हो जाएगी, यहाँ से रेलगाड़ी की दूरी एक्स हो जाएगी बटे समय कितना, पाँच सेकेंड, पाँच सेकेंड में पार कर रही है, बराबर बराबर। देखिए फिर सेकंड कंडीशन में क्या बोल रहा है, 600 मीटर लंबे पुल को, तो दूरी कितनी है उसकी, 600 मीटर लंबे पुल को कितने सेकंड में पार कर रही है, 35 सेकंड में। देखिए दोस्तों यहाँ बराबर का साइन इसलिए लगा क्योंकि रेलगाड़ी तो एक ही है, यानी कि स्पीड तो एक ही निकलेगी ना, तो बराबर दोनों स्पीड यानी कि स्पीड सेम होगी, इस ये इसके बराबर होगी, इसलिए यहाँ बराबर का निशान है। तो देखिए हल करते हैं। तो देखिए यहाँ पे पाँच कम पाँच, पाँच सात पैंतीस, सात का गुणा यहाँ हो जाएगा, तो देखिए ये हो जाएगा सात एक्स बराबर छः सौ।
देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ी मिस्टेक हो गई थी। जब रेलगाड़ी एक खंबे को पार करेगी, खंबे को पार करेगी तो उसकी क्या आएगी distance, तो एक्स और पाँच सेकंड में पार कर रही हो, distance एक्स मान लिए और ये पाँच सेकंड में पार कर रही है। अगर दूसरी कंडीशन में क्या है, जब रेलगाड़ी, ये पुल है 600 मीटर लंबा पुल, जब रेलगाड़ी यहाँ से यहाँ तक इसे पार करेगी तो देखिए जुड़ जाएंगे ना, जो है रेलगाड़ी की distance तो एक्स मान ली, एक्स धन, और पुल की distance कितनी है, 600 मीटर लंबा पुल है, तो ये जुड़ जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए एक्स आएगा, धन एक्स आ जाएगा, तभी तो रेलगाड़ी पार करेगी। बाकी सब ठीक है। तो देखिए पाँच पच्चीस, पाँच पाँच सात पैंतीस, तो ये हो जाएगा सात एक्स धन, ये देखिए छः सौ धन एक्स, तो एक्स इधर जाके घट माइनस हो जाएगा तो क्या बच जाएगा six x equal to six hundred. तो ये देखिए छः से छः सौ कितने बार कट गया, एक्स बराबर आ जाएगा सौ, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सौ, यानी कि एक्स क्या निकल गया हमारा, TRAIN की लंबाई, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है सौ मीटर। अब सेकंड कंडीशन में देखिए हमें चाल निकालना है, रेलगाड़ी की चाल कितनी ये फाइंड करना है। तो देखिए चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, दूरी कितनी आई सौ मीटर आ गई दूरी। देखिए रे, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी आ गई सौ मीटर, तो रेलगाड़ी की चाल पूछा है, तो रेलगाड़ी की चाल खंबे को कितने समय में पार कर रही है, पाँच सेकंड में पार कर रही है, तो टाइम कितना आएगा पाँच सेकंड आ जाएगा टाइम। तो चूंकि देखिए किलोमीटर प्रति घंटा में हमारे ऑप्शन दिए हैं, इसलिए इसे किलोमीटर प्रति घंटा, तो देखिए मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा में जाना है तो अठारह बटे पाँच का गुणा करना पड़ेगा। तो देखिए अठारह बटे पाँच गुणा कर देंगे, तो देखिए पाँच से सौ कितने बार कट गया, बीस बार कट गया, पाँच चौके बीस, अठारह गुणी चार कितना हो जाएगा बहत्तर हो जाएगा। जो है रेलगाड़ी की स्पीड कितनी निकल गई बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर आ जाएगा सी, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा इसका आंसर। अगले क्वेश्चन पे चलिए।
एक रेलगाड़ी, देखिए एक क्वेश्चन, एक रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक पुल को 36 सेकंड में पार कर जाती है। इस पुल को एक दूसरी रेलगाड़ी पहली रेलगाड़ी से 100 मीटर छोटी है, 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से कितने समय में पार कर लेगी? तो देखिए क्वेश्चन को समझिए। एक रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटा, चार स्पीड जो है 90 किलोमीटर प्रति घंटा हो गई। टाइम जो लेती है वो एक पुल को 36 सेकंड में पार कर लेती है। एक दूसरी रेलगाड़ी है जो पहली रेलगाड़ी से 100 मीटर छोटी है, पहली रेलगाड़ी से 100 मीटर छोटी है, 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से कि, पुल को कितने समय में पार करेगी, ये पूछा है हमसे। हल करते हैं देखिए। तो देखिए दोस्तों, पहली कंडीशन में क्या दिया है, एक रेलगाड़ी, रेलगाड़ी की स्पीड कितनी है 90 किलोमीटर प्रति घंटा, और टाइम कितना लेती है वो एक पुल को पार करने में 36 सेकेंड का। हमारे पास स्पीड है, टाइम है, तो distance निकल जाएगा। तो distance बराबर स्पीड इंटू टाइम। लेकिन देखिए 36 सेकेंड, सेकेंड में है और चाल जो है किलोमीटर प्रति घंटा, ये जो है किलोमीटर प्रति घंटा में और ये सेकेंड में है। तो देखिए इन्हें बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो 90 किलोमीटर प्रति घंटा को सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसे कन्वर्ट करने पाँच बटे अठारह का गुणा करना पड़ेगा। तो देखिए distance बराबर क्या होता है, distance बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। तो स्पीड कितनी है 90 किलोमीटर प्रति घंटा में, इसे मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह का गुणा करते हैं। तो देखिए और टाइम कितना है 36 सेकेंड। तो देखिए अठारह दूनी छत्तीस, अब इनका नब्बे गुणित पाँच गुणित दो कर लेंगे तो distance क्या निकल के आ जाएगी, नौ सौ आ जाएगा। ये पाँच दूनी दस और दस गुणित नौ, तो ये नौ सौ हो जाता है। ये फर्स्ट कंडीशन। अब सेकंड कंडीशन में क्या बोल रहा है देखिए, एक दूसरी रेलगाड़ी जो पहली रेलगाड़ी से सौ मीटर छोटी है, सौ मीटर, तो पहली वाली तो नौ सौ मीटर आ गई है देखिए, तो दूसरी इससे सौ मीटर छोटी है, माइनस सौ बराबर आठ सौ। तो दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है आठ सौ मीटर, आठ सौ मीटर है। तो पूछा है पैंतालीस सौ मीटर छोटी है, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पुल को कितने समय में पार करेगी। टाइम निकालना है, distance देखिए distance है हमारे पास, और ये टाइम कितना लेती है पुल को पार करने में, पैंतालीस सॉरी ये पुल को पार करने 45 किलोमीटर प्रति घंटा की इसकी स्पीड है। स्पीड कितनी है? 45 किलोमीटर। तो देखिए यहाँ पे हमें रेलगाड़ी की लंबाई पता है, स्पीड पता है, तो टाइम निकाल सकते हैं। तो टाइम बराबर होता है distance अपॉन स्पीड। तो distance कितना है? 800, स्पीड जो है 45 किलोमीटर प्रति घंटा, 45 किलोमीटर प्रति घंटा है। और हमारे ऑप्शन सेकेंड में, इसलिए इसको भी कन्वर्ट करना पड़ेगा मीटर पर सेकेंड में। तो देखिए 45 गुणित मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करें, किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में जाएंगे, इसलिए पाँच बटे अठारह का गुणा होगा। तो गुणित पाँच और बटे में अठारह रहेगा तो ये ऊपर चल जाएगा, तो यहाँ अठारह का गुणा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे नौ दूनी अठारह, नौ पाना पैंतालीस, तो पाँच एकम पाँच, पाँच छक्के तीस, फिर पाँच से कटेगा ये, ये कट जाएगा पाँच एकम पाँच, सॉरी पाँच तिया पंद्रह और बच जाता है दो, दस, तो पाँच दूनी दस, बत्तीस और बत्तीस दूनी चौंसठ। तो इसे हल करेंगे क्या आ जाएगा? टाइम चौंसठ सेकेंड, ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन पे चलिए। एक समान चाल से चलती हुई रेलगाड़ी एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 18 सेकंड में तथा एक अन्य 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार कर जाती है। रेलगाड़ी की चाल कितनी है? तो देखिए एक समान चाल से चलती हुई रेलगाड़ी, यानी कि यहाँ चाल देखिए, चाल समान बोल रहा है, दोनों कंडीशन में चाल समान होगी, बराबर होगी। एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 18 सेकंड में पार करती है, तो 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार, एक अन्य जो दूसरी है रेलगाड़ी 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी की चाल क्या है ये पता करना है हमें। हल करते हैं। देखिए देखिए दोस्तों इसे डायग्राम से समझते हैं। ये जो है रेलगाड़ी हो गई, इसकी चाल समान चाल, यानी कि चाल हमें नहीं दिया है तो एक्स मान लेते हैं। तो देखिए रेलगाड़ी की लंबाई कैसे होएगी, एक्स मान लेते हैं हम इसे, रेलगाड़ी की लंबाई को एक्स मान लेते हैं। अब देखिए सेकेंड कंडीशन में एक सौ बासठ रेलगाड़ी जो है एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार कर रही है। कितना लंबा प्लेटफॉर्म है? एक सौ बासठ मीटर। कितने सेकंड में पार करती? अठारह सेकंड में एक सौ बासठ मीटर प्लेटफॉर्म को अठारह सेकंड में पार कर रही है। और एक दूसरी रेलगाड़ी और एक दूसरी रेल दूसरी दूसरे प्लेटफॉर्म है, यही रेलगाड़ी एक अन्य प्लेटफॉर्म को, इसकी लंबाई कितनी? 120 मीटर है, 15 सेकंड में पार करती है। तो रेलगाड़ी की चाल कितनी है ये ज्ञात करना है हमें। तो देखिए तो रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करना है और चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। तो दूरी देखिए, दूरी ये देखिए एक्स धन अठारह, दूरी क्या हो जाएगी एक्स धन अठारह, क्योंकि देखिए पहले प्लेटफॉर्म को जब ये पार करेगी तो दूरियों को जोड़ना पड़ेगा रेलगाड़ी की, तो एक्स मान ली हमने, और प्लेटफॉर्म सॉरी अठारह का एक सौ बासठ आएगा यहाँ, प्लेटफॉर्म की लंबाई एक सौ बासठ है, एक सौ बासठ, एक्स धन एक सौ बासठ बटे टाइम, टाइम कितना समय ले रही है, अठारह सेकंड में पार कर रही है। देखिए ये देखिए अठारह सेकंड, अठारह सेकंड में पार कर रही है, बराबर, बराबर का निशान इसलिए क्योंकि एक समान चाल से चलती हुई रेलगाड़ी बोल रहा है, यानी कि चाल समान है, जो यानी कि इस प्लेटफॉर्म को जिस चाल से पार कर रही है वो उसी चाल से इस प्लेटफॉर्म को भी पार करेगी, चाल समान है इसलिए बराबर का निशान आएगा। तो देखिए बराबर में क्या आ जाएगा, फिर इस प्लेटफॉर्म को पार करने के लिए एक्स दूरी कितनी आ जाएगी, एक्स धन एक सौ बीस, एक सौ बीस कितने समय में पार कर रही है उसे, वो कर रही है पंद्रह सेकेंड में, तो ये पंद्रह आ गया। अब देखिए तीन पाँच पंद्रह, तीन छिंग अठारह, ये पाँच का गुणा इधर हो जाएगा और छः का गुणा इधर हो जाएगा, तो देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच एक्स धन एक सौ बासठ के साथ गुणा हो जाएगा तो क्या होएगा, ये आठ सौ दस हो जाएगा, आठ सौ दस हो जाएगा बराबर ये छः एक्स और छः गुणित एक सौ बीस, ये हो जाएगा सात सौ बीस धन सात सौ बीस। देखिए चर, चर राशि एक तरफ कर लेते हैं और अचर राशि एक तरफ कर लेंगे, तो छः एक्स में इस पाँच एक्स का पक्षांतर इस साइड हो जाएगा, तो छः एक्स में से पाँच एक्स चल जाएगा तो एक्स बचेगा। उसी प्रकार आठ सौ दस में से सात सौ दस, सात सौ बीस घटा देंगे तो क्या बचेगा, नब्बे बचेगा। तो एक्स बराबर क्या आ गया, नब्बे। तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी हो गई, नब्बे मीटर। अब हमें पूछ रहा है रेलगाड़ी की चाल पूछ रहा है, और चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। तो देखिए या तो आप x का मान इस इक्वेशन में रख दीजिए या इस इक्वेशन में रख दीजिए। देखिए दोनों में से हमें कैलकुलेशन इसमें सरल होगी, मैं इसमें रखता हूँ x का मान। देखिए x का मान नब्बे रख दिया, नब्बे धन एक सौ बीस बटे पंद्रह। ये देखिए पंद्रह पंद्रह जो है सेकंड में और हमें आंसर लाना है किलोमीटर प्रति घंटा में। किलोमीटर प्रति घंटा में देखिए ऑप्शन किलोमीटर प्रति घंटा है तो इसे पंद्रह को किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, किलोमीटर छोटी राशि से बड़ी राशि में जाना है तो क्या करेंगे, अठारह बटे पाँच का गुणा करेंगे। तो देखिए गुणा अठारह बटे पाँच, तो देखिए नब्बे और एक सौ बीस कितने हो गए, दो सौ दस हो गए। ये हो गए दो सौ दस बटे पंद्रह गुणित पाँच और एक गुणा में अठारह है, देखिए अठारह। तो देखिए पाँच चौके बीस और पाँच दूनी दस, तीन पाँच पंद्रह, तीन छिंग अठारह, बयालीस गुणी छः कितने हो गए, दो सौ बावन बटे में पाँच है, तो पाँच से इसे डिवाइड करेंगे तो ये पचास दशमलव चार बार जाएगा। तो रेलगाड़ी की चाल क्या होगी, पचास दशमलव चार किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा इसका आंसर। अगले क्वेश्चन पे चलिए। एक रेलगाड़ी एक समान चाल से चलकर 122 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 17 सेकंड में तथा 210 मीटर लंबे पुल को 25 सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी की चाल कितनी है? क्या पूछ रहा है, रेलगाड़ी की चाल कितनी है? तो देखिए दोस्तों, इससे पहले हमने जो क्वेश्चन किया बारह नंबर का, बिल्कुल सेम वैसा ही क्वेश्चन है ये। एक रेलगाड़ी समान चाल से चलकर 122 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 17 सेकंड में पार करती है, 210 मीटर लंबे पुल को 25 सेकंड में पार करने में रेलगाड़ी की चाल कितनी है? बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है। तो देखिए हल करते हैं इसे। तो देखिए रेलगाड़ी जो है समान चाल से चलकर 122 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, 122 मीटर है लंबा प्लेटफॉर्म को 17 सेकंड में पार कर रही है, 17 सेकंड में पार कर रही है तथा 210 मीटर लंबे पुल को, और जो बाद में पुल दिया है वो 210 मीटर लंबा पुल है, को 25 सेकंड में पार करती है, 25 सेकंड में पार कर रेलगाड़ी की चाल कितनी है? तो देखिए रेलगाड़ी की लंबाई भी नहीं दी, इसे एक मान लेंगे हम लंबाई को। तो पहली कंडीशन में देखिए चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, तो दूरी क्या हो जाएगी, लंबाई रेलगाड़ी की एक्स, पहले पुल को पार करने के लिए देखिए 122 मीटर, एक्स धन 122 मीटर हो जाएगी लंबाई, दूरी बटे टाइम कितना ले रही है, सत्रह सेकेंड ले रही है, बराबर समान चाल से बोल रहा है इसलिए बराबर आएगा। फिर दूसरी कंडीशन में बोल रहा है यही रेलगाड़ी पुलिय पुल को पार कर रही कितने, 210 मीटर लंबे पुल को, तो distance क्या हो जाएगी, एक्स धन 210 बटे कितने सेकंड में पार कर रही है, 25 सेकंड में पार कर रही है। तो देखिए यहाँ पे 25 का गुणा यहाँ हो जाएगा और 17 का गुणा इधर हो जाएगा, तो देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पच्चीस एक्स धन एक सौ बाईस के साथ 25 का गुणा होएगा तो ये हो जाएगा 3050।
देखिए दोस्तों क्या करेंगे हम, x की वैल्यू, x की वैल्यू या तो इस इक्वेशन में रख दी या फिर या इस इक्वेशन में। तो देखिए ये थोड़ी कैलकुलेशन इसमें सरल होगी तो मैं इसमें रख देता हूँ x की वैल्यू। तो देखिए क्या आ जाएगा, x की जगह पैंसठ धन दो सौ दस बटे पच्चीस। ये जो पच्चीस है ये सेकेंड में है, पच्चीस सेकेंड में है और हमारे ऑप्शन किलोमीटर प्रति घंटा में, इसे किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट करने क्या करेंगे, अठारह बटे पाँच का गुणा करेंगे। तो देखिए गुणा अठारह बटे पाँच, तो देखिए पैंसठ और दो सौ दस कितने हो जाते हैं, ये हो जाते हैं दो सौ पचहत्तर। पैंसठ और दो सौ दस दो सौ पचहत्तर हो गए, बटे में पच्चीस है गुणित अठारह बटे पाँच। तो देखिए पाँचाम पच्चीस और फिर बच गया पच्चीस बच जाएगा, तो पाँचाम पच्चीस पचपन आ गया। फिर पच्चीस से काट देते हैं, पाँचम पच्चीस और पाँच एकम पाँच, ग्यारह गुणित अठारह कितना हो गया, ग्यारह गुणित अठारह। देखिए इधर ये हो जाता है ग्यारह गुणित अठारह एक सौ अंठानवे, और एक सौ अंठानवे बटे ये पाँच बच गया है। ये एक सौ अंठानवे को पाँच से काटेंगे तो ये आ जाता है सैंतीस दशमलव छः, सैंतीस दशमलव छः। तो रेलगाड़ी की चाल कितनी आ जाएगी, रेलगाड़ी की चाल आ जाएगी सैंतीस दशमलव छः, ऑप्शन नंबर सी। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन, तो देखिए क्वेश्चन, एक 240 मीटर लंबी रेलगाड़ी को एक खंभे को पार करने में जितना समय लगता है उतनी ही गति से उसे अपनी लंबाई की दुगनी गति के प्लेटफॉर्म को पार करने में उससे 40 सेकंड अधिक लगता है, तो रेलगाड़ी की चाल कितनी है। देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, एक 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, रेलगाड़ी की दूरी तो 200 मीटर दी है, खंभे को पार करने में जितना समय लगता है उतनी ही गति से उसे अपनी लंबाई की दुगनी यानी कि प्लेटफॉर्म की लंबी के दुगनी प्लेटफॉर्म को पार करने लम, दो गुणित दो सौ चालीस हो जाएगा प्लेटफॉर्म। देखिए उसकी रेलगाड़ी की लंबाई से दुगनी लंबाई बोल रहा है ना प्लेटफॉर्म की लंबाई, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई हो जाएगी दो गुणी दो सौ चालीस।
तो 40 सेकंड अधिक लेती है तो रेलगाड़ी की चाल कितनी हल करते हैं। देखिए देखिए दोस्तों, ये कोई रेलगाड़ी हो गई, इसकी लंबाई कितनी है 240 मीटर और इसकी चाल नहीं दी है तो एक्स मान लेते हैं स्पीड को, स्पीड को एक्स मान लेते हैं। और आगे बोल रहा है इससे दुगनी लंबाई के प्लेटफार्म को, ये कोई प्लेटफार्म हो गया, इससे दुगनी लंबाई यानी दो गुणी दो सौ चालीस हो जाएगा। तो आगे बोल रहा है रेलगाड़ी की चाल कितनी है, यानी कि 40 सेकंड अधिक अधिक लेती है। जो है खंबे को पार करने में 240 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से खंबे को पार करने में जितना समय लेती है उससे प्ले अधिक 40 सेकंड अधिक लेती है प्लेटफॉर्म को पार करने में। तो देखिए चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। तो देखिए दूरी हमें कितनी दी है, 240 दिए और हमने समय चाल को एक्स मान लिया है, बराबर दो सौ चा बराबर का निशान इसलिए क्योंकि समान चाल से बोल रहा है। दुगनी लंबाई के प्लेटफॉर्म को देखिए जब वो प्लेटफॉर्म को पार करेगी, खंबे को पार कर रही थी तो 240 बटे एक्स आ गया। अब वो प्लेटफॉर्म को पार कर रही है तो देखिए यहाँ से स्टार्ट करेगी तो यहाँ एंड करेगी, तो ये दोनों दूरियाँ जोड़ेगी, रेलगाड़ी की लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई जुड़ेगी। तो 240 धन दो गुणित 240 और स्पीड को हमने x मान लिया है, स्पीड को x मान ही ली। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब वो खंबे को पार करती है उसमें जितना समय लेती है उससे 40 मिनट सेकेंड चालीस सेकेंड अधिक लेती है काय को, प्लेटफॉर्म को पार करने में। अगर मैं 40 इधर जोड़ दूंगा तो दोनों का समय बराबर हो जाएगा, इसलिए इधर 40 जोड़ दूंगा तो धन 40। तो देखिए यहाँ पे 240 बटे एक्स धन 40 बराबर 240 बटे एक्स, इसे मैं इस तरह लिख सकता हूँ धन दो, दो गुणित दो सौ चालीस, ये कितना हो जाएगा दो गुणित दो सौ चालीस, तो ये चार सौ अस्सी हो जाएगा बटे एक्स, इस तरह लिख सकता हूँ। अब ये देखिए ये वाली वैल्यू इधर जाएगी तो माइनस में हो जाएगी, तो ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो चालीस बराबर क्या आ गया चार सौ अस्सी बटे एक्स। तो देखिए इस एक्स का गुणा इधर हो जाएगा तो ये हो जाएगा चालीस एक्स बराबर चार सौ अस्सी, चालीस एकम चालीस और बच गया आठ, चालीस दूनी अस्सी, सॉरी दूनी, ये बारह आएगा। एक्स बराबर कितना आएगा? बारह। तो रेलगाड़ी की चाल क्या निकल गई? रेलगाड़ी की चाल निकल गई बारह मीटर प्रति सेकेंड। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक रेलगाड़ी 110 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 40 सेकंड में तथा उस प्लेटफॉर्म पर खड़े लड़के को 30 सेकंड में पार कर जाती है। रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है? तो देखिए एक रेलगाड़ी 110 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को जो है 40 सेकंड में पार करती है, उसी प्लेटफॉर्म पर खड़े लड़के को 30 सेकंड में पार करती है। तो रेलगाड़ी की चाल कितनी है याद करना है। हल करते हैं देखिए। तो देखिए दोस्तों एक रेलगाड़ी, ये रेलगाड़ी हो गई 110 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, ये देखिए प्लेटफॉर्म को क्या है 110 मीटर लंबाई है इसकी, प्लेटफॉर्म की 40 सेकंड में पार कर रही है इसको, यहाँ से चलना चालू करती है तो 40 सेकंड में पार करती है। तथा एक लड़के को, प्लेटफॉर्म पर खड़े लड़के को, यहीं कहीं एक लड़का खड़ा है समझ लीजिए, तो इसे 30 सेकंड में पार करती है, इसको 30 सेकंड में पार करती है। तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है ये ज्ञात करना है, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है ये ज्ञात करना है। तो देखिए हमें रेलगाड़ी की प्लेटफॉर्म की लंबाई तो दी है 110, लेकिन रेलगाड़ी की लंबाई नहीं दी है, इसे एक्स मान लेंगे हम। तो क्या निकालना है हमें, हमें निकालना है रेलगाड़ी की लंबाई। तो देखिए हमारे पास क्या क्या है, distance है और टाइम है, तो स्पीड निकल जाएगी। तो स्पीड बराबर क्या होता है, स्पीड बराबर होता है distance अपॉन टाइम। तो distance कितनी है, तो प्लेटफॉर्म को पार कर रही है पहले, तो प्लेटफॉर्म देखिए यहाँ से यहाँ चालू करेगी एंड तक, तो इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा तभी तो प्लेटफॉर्म पार होगा। तो एक्स एक सौ दस, एक्स धन एक सौ दस हो गई, और टाइम कितना ले रही है, चालीस सेकेंड ले रही है। तथा प्लेटफॉर्म को खड़े, प्लेटफॉर्म पर खड़े लड़के को यही रेलगाड़ी कितने समय में पार कर रही है, रेलगाड़ी की लंबाई तो हो गई एक्स, और लड़के को कितने सेकंड में पार कर रही है, तीस सेकंड में, तीस सेकंड में पार कर रही है। तो बटे में तीस, दस तिया तीस, दस चौके चालीस, तो तीन का गुणा इधर कर दे, चार का गुणा इधर कर देते हैं, तो ये हो जाएगा तीन एक्स धन एक सौ दस के साथ गुणा करेंगे तो तीन सौ तीस हो जाएगा बराबर चार एक्स।
तो देखिए चर राशि एक साइड और अचर राशि एक साइड कर देंगे तो चार एक्स में से तीन एक्स गया, एक्स बचा, एक्स बराबर कितना आ गया तीन सौ तीस। तो हमसे पूछा रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है, तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी आ जाएगी तीन सौ तीस मीटर, ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए दोस्तों बहुत ही शानदार तरीके से क्वेश्चंस को हल कर रहे हैं, तो लाइक तो बनता है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दो रेलगाड़ी में से प्रत्येक 210 मीटर लंबी है, इनमें से एक रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म पर खड़ी है तथा दूसरी इस गाड़ी की ओर समांतर पटरी पर चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आ रही है। परस्पर मिलने के कितने देर बाद यह गाड़ी खड़ी हो गाड़ी खड़ी गाड़ी को पार कर सक कर जाएगी। तो देखिए क्वेश्चन को समझते हैं। दो रेलगाड़ी प्रत्येक 200 मीटर लंबी है, तो देखिए दोनों रेलगाड़ी जो है दोनों 200 मीटर लंबी है और एक ही समय प्लेटफॉर्म पर खड़ी है तथा दूसरे को दूसरी इस गाड़ी को इनमें से एक गाड़ी जो है प्लेटफॉर्म पर खड़ी है और दूसरी इस गाड़ी की ओर यानी कि इस तरफ समांतर आ रही है चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो मिलने के कितने देर बाद यह गाड़ी खड़ी गाड़ी को पार करेगी ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं, देखिए कैसे करते हैं। तो तो देखिए दोस्तों पहले दो रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी जो खड़ी है यहाँ पे और एक रेलगाड़ी जो है ऐसी आ रही है, दोनों 240, दोनों ही रेलगाड़ी 200 मीटर लंबी है बोल रहा है, 210 मीटर लंबी है, सॉरी ये देखिए 210 मीटर लंबी है दोनों रेलगाड़ी। तो देखिए ये यहाँ से यहाँ तक एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी ये बोल रहा है। तो देखिए जब ये रेलगाड़ी जब ये रेलगाड़ी यहाँ से स्टार्ट करेगी चलना और यहाँ पर एंड होगा, तो देखिए दोनों जुड़ेंगी, इसकी दूरी और इसकी दूरी, टोटल डिस्टेंस निकल जाएगी। निरपेक्ष चालों में चालों को जोड़ा जाता है, तो दोनों को जोड़ देंगे डिस्टेंस निकल जाएगी। तो देखिए दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, 210 और 210 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 420, 400। तो ये आ गई हमारी डिस्टेंस और स्पीड हमें दी है चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा। स्पीड कितनी है, चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए हमारे पास क्या क्या है, डिस्टेंस है, स्पीड है, तो टाइम निकाल लेंगे हम। तो टाइम बराबर होता है distance upon speed. Distance 420, sorry चार सौ बीस और स्पीड कितनी है, चौंसठ है, चौरासी, सॉरी चौरासी है ये, चौरासी, चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा जो है हमें चाल दी है, मिस्टेक हो गई थी थोड़ी सी। तो देखिए चौरासी प्रति किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। यहाँ पे देखिए चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा, चौरासी जो है किलोमीटर प्रति घंटा में और हमारे ऑप्शन सेकेंड्स में है। देखिए सेकेंड्स में, तो हमें इसे किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा और मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह का गुणा करना पड़ता है। तो देखिए पाँच बटे अठारह का गुणा कर देंगे, गुणित पाँच और बटे में अठारह आएगा जो ऊपर चल जाएगा। तो देखिए बयालीस एकम बयालीस और ये जीरो, बयालीस चौके बयालीस दूनी चौरासी और पाँच दूनी दस और दूनी में अठारह, तो क्या हो गया नौ दूनी अठारह। टाइम क्या निकल गया अठारह सेकेंड। ये रेलगाड़ी ये इस रेलगाड़ी से मिलने के अठारह सेकेंड, अठारह सेकेंड बाद पार करेगी खड़ी गाड़ी को, खड़ी रेलगाड़ी को अठारह सेकेंड बाद पार करेगी। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे देखिए, दो रेलगाड़ी ए तथा बी एक ही बिंदु से एक ही समय पर आरंभ होकर क्रमशः साठ किलोमीटर प्रति घंटा तथा बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा चाल से एक ही दिशा में जाती हैं। यदि प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई 240 मीटर हो तो बी द्वारा ए को पार करने में कितना समय लगेगा। हल करते हैं। देखिए तो यहाँ देखिए पहली ट्रेन की चाल कितनी है साठ किलोमीटर प्रति घंटा, ये देखिए, और दूसरी ट्रेन की चाल है बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए इनकी चालों में अंतर कितने का है, साठ पहली ट्रेन की और दूसरी ट्रेन की है बहत्तर किलोमीटर। चालों में अंतर कितने का है, बारह का अंतर है, बारह किलोमीटर। तो ये चाल निकल के आ गई हमारी बारह किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगी। फिर देखिए दूरी कितनी हमें दी है दो सौ चालीस, रेलगाड़ी की लंबाई दो सौ चालीस मीटर, तो हमारी distance क्या है। तो देखिए दो रेलगाड़ियाँ ए तथा बी एक ही बिंदु से एक ही समय आरंभ होती हैं, यानी कि तो दो रेलगाड़ियों की बात हो रही है, एक की लंबाई कितनी है दो सौ चालीस मीटर, दो की कितनी हो जाएगी दो सौ चालीस धन दो सौ चालीस, दो सौ चालीस धन दो सौ चालीस, तो distance निकल के आ जाएगी। तो distance क्या हो जाएगी हमारी, ये हो जाएगी distance. हमारे पास चाल है, distance है, दूरी है, तो की कमी किस बात की है? टाइम की कमी है। और टाइम बराबर होता है distance अपॉन स्पीड। तो distance कितनी है? 240 और 240 कितने हो जाएंगे? 480 बटे बटे 12। ये देखिए चाल जो है किलोमीटर प्रति घंटा में, किलोमीटर प्रति घंटा में, और हमारा आंसर मीटर प्रति सेकंड में, मीटर सेकंड में आंसर है, तो इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा। मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह का गुणा करें, अठारह बटे में आएगा तो यहाँ चल जाएगा ऊपर, बटे में अठारह आएगा तो ये ऊपर चल जाएगा। देखिए तो देखिए पाँच एकम पाँच, पाँच नाम पैंतालीस और पाँच छक्के तीस, कितने बार छियानवे कट गया, छः दूनी बारह, छः त्री अठारह। तो देखिए फिर दो से चार दो तिया, दो चौके आठ और आठ दूनी सोलह, अड़तालीस गुणा तीन बराबर क्या आ जाएगा? एक सौ चौवालीस। तो टाइम क्या निकल के आ गया? एक सौ चौवालीस सेकेंड। तो मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो देखिए एक मिनट में होते हैं साठ सेकेंड, तो दो मिनट में क्या हो जाएंगे? एक सौ बीस सेकेंड। एक सौ बीस सेकेंड में एक सौ चौवालीस सेकेंड में से एक सौ बीस सेकेंड घटाएंगे तो कितने बच जाएंगे? ये बच जाएगा चौबीस, चौबीस सेकेंड बच जाएंगे। तो क्या आ जाएगा हमारा आंसर? दो, इसको कन्वर्ट करेंगे मिनट में तो दो मिनट चौबीस सेकेंड। तो कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, दो मिनट चौबीस सेकेंड। अगले क्वेश्चन को देखिए, साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही 240 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी अपनी विपरीत दिशा में 80 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से आ रही एक 270 मीटर लंबी रेलगाड़ी को कितने समय में पार करेगी? तो यहाँ पे देखिए 60 किलोमीटर प्रति घंटा चाल से जा रही रेलगाड़ी, देखिए क्वेश्चन की सिचुएशन क्या है, 60 किलोमीटर लंबी 240 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, ये 60 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से जा रही है और एक दूसरी रेलगाड़ी इसकी विपरीत दिशा से आ रही है। इसकी लंबाई कितनी है? 270 मीटर लंबी है ये, और ये 48 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आ रही है।
तो ये एक दूसरे को कितने समय में पार करेगी ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं, देखिए। तो देखिए दोस्तों, रेलगाड़ी की जो है इसकी चाल कितनी है, 270 की लंबाई इसकी 270 मीटर है और अगली ये रेलगाड़ी इसकी लंबाई है, सॉरी एक मिनट, पहली रेलगाड़ी की लंबाई 240 मीटर और दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई 270। तो देखिए, और पहली रेलगाड़ी किस चाल से चलती है, 60 किलोमीटर, और दूसरी रेलगाड़ी चलती है 48 किलोमीटर। तो देखिए एक दूसरे को कितने समय में पार करेगी बोल रहा है, टाइम पूछ रहा है। तो देखिए distance कितनी निकले, टोटल distance इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा, तभी यहाँ से स्टार्ट होगी और ये यहाँ एंड होगी, तभी तो पार होगी। तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो distance निकल जाएगी। तो distance कितनी निकल जाएगी, 240 और 270, ये हो जाती है 510। और देखिए स्पीड, स्पीड देखिए टोटल स्पीड निकालना पड़ेगा क्योंकि सापेक्ष चालें हैं, एक दूसरे की विपरीत दिशा में चल रही है, तो इनकी और विपरीत दिशा में चालें जुड़ती हैं, तो ये जुड़ जाएंगी। तो कितना हो जाएगा ये, 60 और 48 108 हो जाएगा, 108 हो जाएगा। हमारे पास distance है, स्पीड है, तो टाइम की कमी है तो टाइम निकाल लेते हैं। टाइम बराबर होता है distance अपॉन स्पीड। तो देखिए distance है 510, स्पीड है 108, 108। देखिए एक बात नोट करिएगा, 108 स्पीड जो है किलोमीटर प्रति घंटा में दिए, देखिए 60 किलोमीटर प्रति घंटा, और ऑप्शंस हमें सेकेंड में, तो इसे किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो पाँच बटे अठारह को गुणा करेंगे, गुणित पाँच बटे में अठारह आएगा पाँच के, तो ये ऊपर चल जाएगा तो यहाँ गुणा में आ जाएगा अठारह। तो देखिए पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच भागने जाती है, भागने आती का शून्य, और पाँच दूनी दस, एक सौ दस बार कट गया पाँच से। अब अठारह छिंग एक सौ आठ होता है, अठारह छिंग एक सौ आठ, और छः से एक सौ दो ये कट जाता है, सत्रह बार कट जाता है। तो हमारा टाइम क्या निकल के आ गया, टाइम निकल के आ गया सत्रह सेकेंड।
दोनों रेलगाड़ियाँ एक दूसरे को कितने देर में पार करेगी? सत्रह सेकंड में पार करेगी, ऑप्शन नंबर ए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आगे के क्वेश्चंस को नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। नेक्स्ट पार्ट आएगा, पार्ट सेकंड में करेंगे आगे के क्वेश्चंस को। तो जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा। साथ में दोस्तों ये बेल के आइकॉन को दबा दीजिए। इससे क्या होता है, हमारे वीडियोस जब भी जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो बेल आइकन को अलाउ कर लीजिए।